हाय एवरीवन, आज हम मेथी ग्रो कर रहे हैं। इसे Fenugreek भी कहते हैं और सब्जियों में इसका इस्तेमाल मसाले के रूप में किया जाता है। मेथी के सीड और इनके पत्तों का इस्तेमाल खाने में किया जाता है। भारत में इसके पौधे हम सर्दियों में ग्रो कर सकते हैं और इनके सीड लगाने का सही समय सितंबर से लेकर नवंबर तक का है। और फिर से जब जनवरी की तेज़ सर्दियाँ निकल जाएँ, उसके बाद फरवरी और मार्च में हम इनके बीज फिर से लगा सकते हैं। मेथी के पौधे तेज़ी से बढ़ते हैं और 40 से 45 दिन के अंदर तैयार हो जाते हैं। तो सर्दियों में गमलों में लगाने के लिए एक बहुत ही बढ़िया वेजिटेबल है। इसे ग्रो करने के लिए आप कम गहराई और अधिक चौड़ाई वाले गमलों का इस्तेमाल कीजिए। कम से कम पाँच इंच की गहराई वाले गमलों का इस्तेमाल आप इन्हें ग्रो करने के लिए कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक छोटे से टब का इस्तेमाल कर रहा हूँ, जिसकी गहराई पाँच इंच है। इसमें हमने मिट्टी भर लिया है। मिट्टी में हमने कोकोपीट, नॉर्मल गार्डन सॉइल और वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल किया है। हमने यहाँ पर साठ परसेंट के आसपास अपना नॉर्मल गार्डन सॉइल लिया है, बीस परसेंट के आसपास हमने कोकोपीट और बीस परसेंट हमने वर्मी कंपोस्ट लिया है। आप अपने अनुसार एक बढ़िया और उपजाऊ मिट्टी बना सकते हैं। मेथी के बीज आप अपने लोकल बीज भंडार से खरीद सकते हैं। दस से पंद्रह रुपये में इनके बीज मिल जाते हैं और उसके बाद आप इनके सीड ग्रो कर सकते हैं। सीड ग्रो करने का तरीका काफ़ी आसान है। मिट्टी भरने के बाद आपको इन्हें एक बराबर समतल करना है। उसके बाद सीड्स को कुछ इस तरह से मिट्टी के ऊपर फैला देना है। ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा सीड नहीं लगाने हैं, थोड़े-थोड़े दूरी में ही सीड आपको छिड़कने हैं। बीज लगाने के बाद मिट्टी से फिर से हमें अपने सीड्स को कवर कर देना है। मिट्टी की परत इतनी मोटी होनी चाहिए कि बस सीड ढक जाए, अधिक मोटी परत नहीं करनी है। मिट्टी से ढकने के बाद इसके ऊपर हमें अच्छे से पानी दे देना है और अपने गमले को फुल सनलाइट में रखना है। बीज लगाने के बाद मेथी के बीज तीन से चार दिन के अंदर जर्मिनेट हो जाते हैं और काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हैं। सीड लगाने के तीसरे दिन बाद हमारे सीड जर्मिनेट हो गए हैं और काफ़ी बढ़िया जर्मिनेशन देखने को मिली है। आप ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इनके सीड लगाएं, कोशिश कीजिएगा कि जो किचन में हमारे सीड पड़े होते हैं उनका इस्तेमाल आप ना करें। बीज काफ़ी लंबे टाइम से रखे हुए होते हैं, जिससे इनका जर्मिनेशन रेट काफ़ी कम हो जाता है। इसलिए अगर आप अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो मार्केट से नए और फ्रेश सीड लाइए, इनका रिजल्ट काफ़ी बढ़िया मिलता है। फ़िलहाल अभी हमने अपने गमले को फुल सनलाइट में रखा है और अपने मिट्टी को हल्का सा मॉइस्ट रखा है। कुछ ही दिनों में हमारे सभी सीड ग्रो हो जाएंगे और काफ़ी बढ़िया प्लांट तैयार हो जाएंगे। मेथी के बीज लगाए आज चौंतीस दिन हो गया है और हमारे पौधे काफ़ी बड़े हो गए हैं। कुछ दिनों में हमारे पौधे और भी बड़े हो जाएंगे और फिर हम इनकी हार्वेस्टिंग शुरू कर सकते हैं। गमले के एक साइड से हमने मेथी के पौधे हार्वेस्ट भी कर लिए हैं ताकि हमारे जो बाकी के पौधे हैं इन्हें ग्रो होने में थोड़ा और स्पेस मिल जाए और ये पौधे अच्छे से ग्रो हों। बाकी अभी मैं आपको इस साइड से हार्वेस्ट करके दिखा रहा हूँ। मेथी के जो पौधे होते हैं इन्हें आप दो तरह से हार्वेस्ट कर सकते हैं। एक तो आप पूरा प्लांट निकाल सकते हैं, दूसरा जो इनके पत्ते होते हैं कैंची से या फिर कुछ इस तरह से आपको काट कर इस तरह से हार्वेस्ट करना है। इस तरह से हार्वेस्ट करने में ना एक फ़ायदा हमें मिलता है कि हम अपने एक पौधे को बार बार हार्वेस्ट कर सकते हैं। और ऐसे अगर जनरली बात करें तो हम एक पौधे से दो से तीन बार एक सीज़न में हार्वेस्ट ले सकते हैं। पत्ते निकालने के बाद हमें क्या करना है कि अपने प्लांट में वर्मी कंपोस्ट या फिर कंपोस्ट डाल देना है और इसके बाद अपने गमले में अच्छे से पानी देना है। कुछ ही दिनों में हमारे मेथी के पौधे फिर से तैयार हो जाएँगे और फिर से हम इन्हें हार्वेस्ट कर पाएँगे। पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए प्लांट को डायरेक्ट धूप में रखिए और मिट्टी में हल्की सी नमी बना के रखिए। कुछ दिन में आपका प्लांट फिर से रेडी हो जाएगा और आप फिर से अपने प्लांट से हार्वेस्ट ले सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपने इस बार मेथी ग्रो किया है कि नहीं, नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं, आपको पता है क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मेरा नाम सौरभ है, मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।